चलो बच्चो गुड मॉनिंग 13 तक कर लिया हमने यानि 13 लेसन खतम कर दिये हैं आज हम 14 फ़ाला लेसन करेंगे और लेसन का नाम है खान पान की बदलती तस्वीर खान पान यानि हमारा जो खान हम खाना खाते हैं और जो पानी पीते हैं यानि जो खाना पिना हम खाते हैं वो उसमें अब चेंज आ रहे हैं पहले क्या होता था देशी अच्छा बड़िया घर का खाना होता था है दूद, गी, दही, रोटियां, चावल और अब क्या खाते हैं चेप्स, डबबा पैक, फ्रोट्स, पीजा, बर्गर फास्ट का मतलब क्या होता है, अभी हम क्या खाने लगें, फास्ट फूड बहुत अच्छे लगते हैं तो फास्ट फूड का मतलब होता है, फास्ट मतलब या जल्दी, और तुरंत भी होता है खाना मतलब fast food मतलब खाना यानि जल्दी खाना तो क्या होता फटा-फट आप बना आलस भी आ गया है बनाने में भी जोर आता है चलो फटा-फट ले आओ पैकिंग का और खोलो और खालो और थोड़ा सा उसमें वो डले होते हैं मसाले वसाले बजार के तो टेस्टी लगता है तो अब क्या लोगों का उस तरफ जादा ध्यान जा रहा है जो अपने खाने जो अच्छा बढ़िया खाना है उसको अब हम थोड़ा सा अंदेखा कर रहे हैं जबकि वो जादा अच्छे होते हैं उनसे उनमें पूरी सारी पहले दाले हरी सबजियां और चावल, घी, दू, धाई, रोटिया, मतलब सारी सब कुछ फ्रूट तो यह आदमी खाना पसंद करता था और यही सामिल होते थे हमारी डाइट में पर अब क्या हो गया है कि नास्ते में चलो ब्रेड सेक लो टोस्ट खालो चाए पीलो हना यह सब होता है और उसके बाद दिन में चावल खाए तो खाए नहीं तो पिजा ले आते हैं शाम को बर्गर आ गया हना तो यह सारी चीजे अब क्या ची इंजोरी है और पहले एक चीज और थी कि हना बहुत सारे खाने ना उस जगे के प्रसी दुआ करते थे जैसे मत्रुआ का पेड़ा आगरा का पेठा नमकीन हना उदरपुर की कचोरिया प्याज की गुजरात क्या ढोकला गाठिया तो यह ना उसी राजिये उसी स्टेट एक पर्टिकुलर जगे में ही जाने पड़ते थे खाने के लिए वहां से लेकर आने पड़ते थे लेकिन अब तो क्या है कि सब जगे सारी चीजे मिल जाती है ऐसा कुछ नहीं है कि है ना कण को अगर गाठिया खाना हो तो घुजरातही जाना पड़ेगा या पीर पेठा कहना है अब क्योंकि इतनी सुविदा की कि एग जगé से दूसरी जगे यह चीजे प्रोवाइड हो जाती है या निमेल जाती यह शएलों को तो लेकिन जहां पर STEPHAN मुंश दूर अलग स्वाद आता है और अब चेंज भी आगे वेराइटी भी चेंज हो गई है थोड़ा सा उतना स्वाद दीरा जितना पहले चीजों में स्वाद हुआ करता था अब उनमें क्या गई है चीजों में मिलावट पहले लोग ज्यादा इमानदार थे अब कम इमानदार रहे तो वो दोनों सारी चीजे हम इस लेसन में पढ़ने वाले हैं चलो अब लेसन सुरू करते हैं पिछले 10-15 वर्सों में हमारी खान पान की संस्कृति में एक बड़ा बदलाव आया है इडली डोसा बड़ा सामबार रसम अब केवल दक्षिन भारत का तकी सीमित नहीं है आप चले जाओगे पालनपूर जैसी जगे पर भी इडली डोसा सामबार मिल जाएगा अब हमको कहां नहीं जाना पड़ेगा साउथ में नहीं जाना पड़ेगा यह सब खानी के लिए यानि दक्षिन भारत साउथ मतलब दक्षिन भारत में नहीं जाना पड़ेगा हलांकि वहा अब तो उत्तर भारत की धाबा संस्कृती लगबग पूरे देश में फैल चुकी है, धाबा संस्कृती पता है हाईवे पे चले जाओ, बहुत सारे धाबी मिल जैंगे वो वाली संस्क्रती, अब पूरे पहले धाना उत्तर भारत में ये जाद़ प्रचलन में थी, पिर अब तो धीरे धीरे हर स्टेट में आपको ये संस्क्रती मिल जाएगी अब आप कहीं भी हो उत्तरभार्ती रोटी दाल साग आपको सब जगे मिल जाएगा फास्ट फूड तुरंत भोजन देखो आगया आपके लेसन में का चलन भी बड़े शहरों में खूब बड़ा है इस फास्ट फूड में बर्गर नूडल जैसी कई चीजे शामिल है पानी आगया मुमें आया खानी की चीजे है तो आए गई हो और वो भी सुब्बे सुब्बे पढ़ा रहे है तो भूख भी लग जाती है ना और टेज हो गई भूख है ना एक जमाने में कुछी लोगों तक सिमित चाइनीज नूडल्स अब संभवत किसी के लिए अजनभी नहीं रहे है ना सब लोग नूडल्स की तो बात आते ही बच्चे बच्चों का चराई खिल गया होगा है ना आज शाम को यही डिमांड होने वाले है मम्मी से नूडल्स की पक्का मुझे पता है टू मिनट्स नूडल्स के पैकेट बंद रूप से तो कम से कम बच्चे बुड़े सभी परिचित हो चुके इसी तरह नमकीन के कई स्थानिय प्रकार अभी तक भलई लेकिन आलू चिप्स के कई विज्यापित रूप तेजी से घर घर में अपनी जगे बनाते जा रहे हैं नमकीन मिल रही है अलग लग उसके भी बहुत सारे है कि ये भी काजी वाली है हल्दी राम की है और बहुत सारे फ्लेवर की मिलती है और बहुत सारे उसके ब्रांड हो लेकिन एक जो ट्रेंड अब ज्यादा प्रचलर में आ रहा है वह है चीप्स वाला टीवी में बैठो ना तो पाश मिनट का वह एपिसोड आता है फिर तीन मिनट के वह एड आते हैं उसमें एक एड तो किसका होगा चीप्स का ही होगा वह लहर चीप्स और भी आगे बहुत सा जाती ढुकला गाठिया भी अब देश के कई हिसों में स्वाध लेकर खाय जाते हैं और बंगाली निठाईयों की के वल रस भरी चर्चा नहीं होती वे कई शेरों में पहले की तुल्णा में अधिक मिलने जो बंगाली मिठाईय उती है उनमें क्या होती है आपके गुलाज जामन रोसुगुला क्या मोलते दो अश्म तया कि अलोग मिठाएं ëंस में चास्न तो वह पहले ला की बहुत जादा कि बंगाली मिठाएं बहुत इस्तरी होते है या निते एक इस धने एक पर दिस्धानिये लाओं उसी जगे के पर हाहिते हैं तो उनको कहते हैं इस्थानिया आप अन्य प्रदेशों के व्यंजन पक्वान भी प्राय हर छेत्र में मिलते हैं और मध्यम वर्गिये जीवन में भोजन विविदिता अपनी जगे बना चुकी है यानि जो मध्यम वर्गिये जीवन है यानि मिडिल क्लास फेमिलीज है उनमें भोजन यानि तरह तरह का बोजन मिल जाएगा अब वो नहीं रहा कि दाल रोटी खा लिए दाल चावल खा लिया जादा वह तो पकोड़े सेक लिए या फिर बहुत बड़ी बात हुई तो हल्वा बना लिया, लड्डू बना लिया अब ऐसा नहीं है अब तो पिजा बनेगा, बर्गर बनेगा इडली सामर बनेगा, डोसा बनेगा नूडल्स बनेगे चावमीन बनेगे और एक और वो क्या आया है बॉल्स होती है बचो नहीं या दा रहा मुझे तो उसको खाते हैं वो तो याद करके मुझे बताना ठीक है, यह आपके लिए छोड़ दिया है ठीक कुछ चीजे और भी हुई है मसला अंग्रेजी राज तक तो जो ब्रेड केवल सहाबी ठीकानों तक सीमी थी, सहाबी यानि सहाब लोग जो होते थे उनहीं के घरों में ब्रेड खाने को मिला करती थी, लेकिन अब तो कस वो गाउं में भी सुबह सुबह ब्रेड, चाय ब्रेड का चलन आ गया है, और नास्ते के रूप में लाखो करोडो लग, इजी पड़ती है तबे पे एक इधर से उल्टी करी इधर से उल्टी करी, और फटा-पट साथ में क्या मिल गया, चाय बना लिए डिप कर करके खा लिया मम्मी को भी कम महनत करनी पड़ रही है और बच्चों को भी टेस्ट आ रहा उसमे, या फिर जेम लगाते है ना, बटर लगा के तो वो इजी बढ़ता है तो अब तो ये सब जगे आसानी से मिल जाती और बहुत सारे, देखो सेकी तली जा रही है खानपान की इस बदली वी संस्क्रती से सबसे अधिक प्रवावित नई पीडी हुई है, नई पीडी जो यूवावर्ग है, नि जो अब नई जर्नेशन है बड़े बुड़े तो अभी भी नहीं खाते कम इनको पसंद करते हैं लेकिन जो अब नई पीडी है वो इसको बहुत पसंद करती है जो पहले के इस्थानी वेंजनों के बारे में बहुत कम जानती है में बड़ी जरूर हो गई मतला अब जाद है इनका प्रचलन भढ़ गया पाव भाजी का कुछ नहीं है तो चलो पाव भाजी बना लो छोले कुल्चे पर अन्य स्थानी वेंजनों की दुनिया में छोटी हुई है जानकर ये भी बताते हैं कि मतुरा के पेडो और आगरा के पेठे नमकीन में अब वे बात कहा रही यानि जो चीजे बची हुई है उनकी गुणवत्ता में फरक पड़ा है मतला क्वाल्टी गुणवत्ता मतलब जो क्वाल्टी है ना उनकी उनमें पहले जितनी अच्छी क्वाल्टी अब इन चीजों की नहीं मिलती है अब क्वाल्टी में चीज आ गया नहीं थोड़ी सी कम हो गई है वो उनकी गुणवत्ता फिर मौसम और रित्वों की अंसार फलो खाध्यानों से जो व्यंजन और पकवान बना करते थे उन्हें बनाने की फुरसत भी अब लोग के पास कम है क्योंकि जो हमारी लाइफ स्टाइल है वो इतनी जादे बिजी हो गई है तो कि अब उन चीजों को बनाने का समय भी कम रहा अब पहले तो कितने कितने अचार जिस चीज का सीजन है तो अचार जरू डलते थे मुरब्बा बनता था उसका मतलब बहुत सारे से अब तो टाइम ही नहीं है तो बजान में मिल जाएगा ना रेडिमेट वो लियाएगे तो वो भी फुरक आया है उन्हें बनाने की फुरसत अब कितने लोगों को रह गई है अब ग्रहणियों या कामकाजी मुलाओं के लिए खर्बूजे के बीच सुखाना छीला और फिर उनसे व्यर्जन तैयार करना सस्मुझ दूसाध्य यानि मुश्किल कारे है पहले तो बहुत इतने इतने बीच खर्बूजे और उसके कलक्ट करते थे घरों में फिर उनको बैठके छीला जाता था और इतने इखटे करके फिर उनके पाग मनाई जाते थे तो यह बहुत ट्रेंड थे अब किस पे इतना टाइम है क्योंकि पहले क्या होता था जोइंट फैमलियां भी होती थी बहुत सारी ओरते होती थी घर में चाची ताई बुआ और दीदिया तो वो सारे मिलके काम करते थे पर अब क्या जोग में भी जाती है बहुत सारी और अब इतनी जोइंट पैमलियां भी नहीं रही है उसका भी इस पे फरक पड़ा है यानि हम पाते हैं कि एक और तो इस्थानी वेंजनों में कमी आई है दूसरी और वे ही देशी विदेशी वेंजन अपनाई जा रहे हैं जिने बनाने पकाने में क्या आसानी पड़ती है जल्दी बन जाए फटा फट इंस्टेंड जटील प्रकरियाओं वाली चीजे तो कभी कबार वेंजन पुस्तिकाओं के आधार पर तयार की जाती है पहले तो दादी ये काम किसका होता था घर में खाना बनाना सिखाने का दादी का या बुआ का या ताई मम्मी ये सिखा दे देखाना अब वो सब गया आप तो क्या लिख लेते हैं बुक रखली वेंजन बनाने वाली और उसमें से पढ़ पढ़ के बना दिया अब सहरी जीवन में जो भागम भाग है उसे देखते हो ये इस्तिती सभाविक लगती है फिर कमर तोड मेंगाई भी है लोगों को कई चीजे चीजों से धीरे धीरे वनचित किया है जिन वेंजनों में बिना मेवों के स्वाथ नहीं आता उन्हें बनाने पकाने के बारे में भला कौन चार बार नहीं सोचेगा क्योंकि ड्राइफ रूट्स इतने महंगे हो गए हैं कि अब अरे यार इसमें तो इतना सारा ड्राइफ रूट्स जाएगा तो रहने दो क्योंकि महंगाई बहुत जादा पड़ गई है तो लोग ऐसी चीजों को इसकी वज़े से भी अवोइट करने लगे हैं खान पान की जो एक मिश्रिश संस्क्रती बनी है इसके अपने सकारात्मक पक्ष भी हैं कुछ मतलब पॉजिटिव भी इसके परिणाम है ग्रहनियों और कामकाजी महिलाव को अब जल्दी त्यायार हो जाने वाले विभीद वेंजनों की विदिया उपलब दे यानि जिनको ज जान बहार की चीजों की जानकारी हुई है कि मतलब कहां क्या खाते हैं तो एक नौलेज बढ़ा है बले ही किनी कारणों से और किनी खास रूपों में क्योंकि ये भी एक सच्चाई है कि विभीद वेंजन इन्हें निखालिस रूप से उपलब नहीं है यानि आराम से हर प्रदेस में पहुंची हैं पहले इतना नहीं था जोपस का कि यहां से वा अब तो हना मतलब दक्षिन का आदमी हना उत्तर में जा रहा है कमाने के लिए या हना इसका वैस में तो यह बहुत आपस में यह मेल जोल की वज़े से ना यह सारी चीजे पूरी जगे फैल गई है बड़े सेरों के मध्यमवर्गे स्कूलों में जब दोपहर के टिफिन के वक्त बच्चों के टिफिन डिपे खुलते हैं तो उनसे विभिन प्रदेसों के वेंजनों की एक खुश्बू उड़ती है क्योंकि अब ऐसा नहीं है कि उसी स्टेट के बच्चे इस स्कूलों में दूसरे स्टेट से आयों जो वाले जिनके ट्रांसपर हों है कुछ कमाने के लिए आ जाते हैं अच्छे कमाई बिल जाती है तो वो अपना खाना पीना तो वहीं का बनाते हैं तो फिर जब इसकूल में बच्चे टिफिन लाते हैं तो अलग-अलग वेराइटी के टिफिन ख खुलते हैं कोई गुजराती है कोई महरास्टियन है कोई रास्थानी है कोई पंजाबी है तो अलग-अलग से सबके पास होती है हम खान-पान से भी एक दूसरे को जानते हैं खाने से भी पता चल जाता है कि कोई ढोक लाया है तो गुजरात का होगा कोई छोले-बटूरे लाया है पंजाबी यह है ना तो ऐसे मतलब उनके खानपान से भी पता चलता है नई संस्कृति में हमें रास्टी एक्ता के लिए नए बीज भी मिल सकते हैं बीज बलीभाती तभी अंकुरीत होंगे जब हम खानपान से चुड़ी हुई दूसरी चीजों की और भी ध्यान दे कोई की डिस है कुसी और स्टेट किये तो हम उसको अच्छे से अपनाएंगे तो इससे क्या होगा देश में भी एक्ता का आगास होगा एक्ता को बढ़ावा मिलेगा क्योंकि भारत अलग भीविनताओं में एक्ता वाला देश है मसलम हम उस बोली बोली बानी भाशा भुश आदि को भी किसी ने किसी रूप में जादा जानेंगे जो किसी खान पान विसेशे से जुड़ियु May Some Farm के साथ लाइंगूरी भासा बी अलंग अलग होती है पैनावा भी अलग होता है तो जब मिलेंगे इस जरीए खान पान के जरीए तो वो चीज tabs करा क्यों ने को इनको अब एक चलन आ गया है कि एथनिक बुलाने लगे हैं जैसे किसी को चणिया चोली लेना है तो एथनिक शब्दी उज़ करेंगे और जिन्स उज़ने लेनी है तो वो मौडन हो गई तो इस तरह से अब इसको एथनिक कहकर बुलाने लगें ऐसे इस्थानी वेंजन केवल पास सितारा होटलों के परचाडा नहीं छोड़ दिये जाने चाहिए लग खाली अब यह किए चीजे ना यह डोकला रखा है समोसा रखा भाई यह तो मुझे भी भूट लगाई है वह तेज बचो जल्दी-जल्दी खतम करते फिर खाएंगे है ना यह प्लेट में और रग बाजारों से गायब हो जाए तो यह दूरबाग्य ही होगा भई ऐसा नहीं कि खाली हमको डोकला खाना तो बजार जाना चाहिए अच्छी तरह बनाई पकाई गई पूडियां कचोडियां जलेबिया भी अब बाजारों से गायब हो रही हैं मौसमी सबजियों से भरे हुए समोसे भी अब कहां मिलते हैं अब तो नूडल्स बर्गर्स हना पिजा इन पे ज़्यादा लोग ध्यान देते हैं उत्तर भारत में उपलत बेंजनों के भी दुर्गती हो रही है अब लोग उनको भी कम पसंद करने लगे नए नए आगे ना चीजे बहार की उनको ज़्यादा है लोग जो जल्दी फटा फट खाओ वो अपे ध्यान दे रहे हैं अच्रस नहीं कि पहले उत्तर भारत में जो चीजे गली महलों की दुकानों में आम हुआ करती थी उन्हें अब खास दुकानों में तलासा जाता है फिर जब ज़्यादा उसका चलन नहीं रहा तो लोगोंने वो बन कर दिये और आब वो कहीं कहीं ही मिलती हैं तो उनको ढू अबले में हमारे बहुत अनकूल नहीं हैं यानि हमारे माफिक नहीं हैं फिर भी हमने उनको अपनाया और जो हमारी चीजें जो हमारे लिए अच्छी हैं हमारे स्वास्त के लिए अच्छी हैं स्वाधिस्ट भी हैं और उनमें रस भी है हमने उनको छोड़ दिया है और पश अक्षिमी चीजों को जादे अपना लिया है हो ये भी रहा है कि खान-पान की मिश्रिश संस्क्रती में हम कई बार चीजों का असली और अलग स्वाद नहीं ले पारे अक्सर प्रती भोजों और पार्टियों में एक साथ डेरों चीजें रख दी जाती है तो क्या अधे तक ग एक का हम टेस्ट नहीं ले पाते तो वो सारा गड़ मड़ हो जाता है ना ऐसे जैसे नहीं होता ने कि सारी चीजे खटी हो गई समझ में नहीं आता कि ये कौन सी एकौन सी तो उस मुश्किल आती है सेम वही चीज़ है खान पान की मिश्रित अभी भी संस्कृती है मग कुछ चीजे चुनने का अफसर देती है हम उसका लाप प्राय नहीं उठा रहे हम अक्सर एक ही प्लेट में कई तरह के और कई बार तो बिल्कुल विप्रीत प्रकृति वायद ले वियंजन एक साथ परोस लेते हैं भाई भ प्रकला एक चोड़ी मतलब क्या हो गया वह सब मिक्स हो गया अब पता ही नहीं चल रहा है कि मतलब किस कौन सा कहा का इसका स्वात कैसे लेना तो वह चीजे भी आ रही हैं इसलिए खान पान की जो मिश्रित विविद संस्कृती बनी है और लग रही है लग यही रहे कि यही और अधिक विक्सित होने वाली है उसे तरह तरह से जाचते रहना क्या है जरूरी है और इसके राइटर कौन है प्रियाक सुकला चलो बहुत तेज भूख लगाईए बचो यह लेसन पढ़के तो मैं तो खाने जारी हूँ आप लोग भी फटा फट किचीन में भागो इसे बनाया हूँ पिज्जा वर्गर पे नहीं ठीक है ओके बाई बच्चो